Hey hello everybody, subscribe to our channel Your Helper, please like share our videos. आज हम लेके आए हैं अनोखा खूबसूरत डोल्स म्यूज़ियम। जी हाँ, आपको ये वीडियो सुनकर बहुत अच्छा लगेगा। गुड़ियों की दुनिया में बारे में सुनकर आपको बहुत पसंद आएगा। तो वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को जल्दी से कर दीजिए सब्सक्राइब। अब आप सभी आप सभी ने बहुत सारे और अलग-अलग तरह के म्यूज़ियम्स के बारे में तो जाना ही होगा, लेकिन आज आपको जिस म्यूज़ियम के बारे में हम बता रहे हैं वहाँ पहुंचकर आपको बहुत अच्छा लगेगा और ऐसा लगेगा जैसे आप गुड़ियों के संसार में आ गए हों। यह अनोखा म्यूज़ियम है दिल्ली में आईटीओ के निकट स्थित शंकर इंटरनेशनल डोल्स म्यूज़ियम। यहाँ आपको अलग-अलग देशों के कॉस्ट्यूम्स में सजी हज़ारों डोल्स देखने को मिलेंगी। इस म्यूज़ियम की स्थापना कार्टूनिस्ट के शंकर पिल्लई ने की थी। उन्हें एक डोल हंगरी देश से गिफ्ट मिली थी, जिससे उन्होंने इस म्यूज़ियम की शुरुआत की। यहाँ पर अब लगभग पिचासी देशों की करीब 6500 डोल्स इकट्ठी हो गई हैं। ये हैं कार्टूनिस्ट के शंकर पिल्लई। देखते हैं क्या है खासियत। यह म्यूज़ियम दो हिस्सों में बटा है। पहले हिस्से में आप यूरोपियन देशों, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और कॉमनवेल्थ देशों के गुड्डे गुड़ियों को ट्रेडिशनल और मॉडर्न ड्रेस में देख सकते हैं। दूसरे हिस्से में एशियाई देशों, मिडल ईस्ट, अफ्रीका और भारत की डोल्स को रखा गया है। इन सभी में उन देशों की कल्चर की झलक भी दिखती है। खासतौर से जापानी डोल्स तो आपको खूब पसंद आएंगी। यहाँ करीब 150 ऐसी डोल्स का भी कलेक्शन है जिन्हें म्यूज़ियम की डॉल्स वर्कशॉप में तैयार किया गया है। इनकी खासियत यह है कि इन्हें ट्रेडिशनल कॉस्ट्यूम्स पहनाए गए हैं। इनमें भारत के तमाम राज्यों की झलक दिखाई देती हैं। पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश समेत सभी राज्यों की पारंपरिक वेशभूषा पहने ये डॉल्स बहुत खूबसूरत दिखती हैं। इन्हें देखकर आप जान सकते हैं कि दुनिया के अलग-अलग देशों और अपने देश के प्रांतों में कैसी ड्रेसेस पहनी जाती हैं, अलग-अलग तरह के काम करने वाले लोगों की ड्रेसेस कैसी होती हैं, उन्हें कैसे बनाया जाता है, वहाँ किस त्यौहार पर कौन सी ड्रेस पहनी जाती है। यह सब गुड़ियों के माध्यम से यहाँ दिखाया गया है। यहाँ पर दुल्हा दुल्हन की ड्रेसेस वाली रोल्स भी हैं। इसके अलावा इस म्यूज़ियम में आपको दाड़ी मार्च और चंद्रमा पर इंसान के पहुँचने की घटना को भी रोचक अंदाज में दिखाया गया है। बुक शॉप लाइब्रेरी, जी हाँ, इसी म्यूज़ियम में एक बुक शॉप लाइब्रेरी भी है।
इसी म्यूज़ियम के साथ चिल्ड्रन बुक ट्रस्ट की एक लाइब्रेरी और बुक शॉप है, जहाँ बच्चों के लिए स्पेशल बुक्स, मैगजीन्स उपलब्ध हैं। इसके अलावा यहाँ एक आर्ट इंस्टीट्यूट भी है और एक monthly magazine children's world specially बच्चों के लिए प्रिंट होती है। तो आप यहाँ कल्चरल नॉलेज बढ़ा सकते हैं। पूरे देश भर से नहीं, दूसरे देशों के भी दर्शक इस अनोखे म्यूज़ियम को देखने आते रहते हैं। अब अगली बार जब कभी आपका दिल्ली जाना हो तो इस म्यूज़ियम को देखना आप सभी मत।